हेलो दोस्तों, आज मैं आपको आम को भून करके amm panna की टेस्टी रेसिपी बताने जा रही हूँ, वो भी बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल में। आज मैं आपको आम को बिना छिलके उतारे आम को बहुत ही टेस्टी रेसिपी, ये देखिए amm panna जो काफ़ी टेस्टी लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को। इसके लिए मैंने लिए हैं कच्ची कैरे वाले मैंगो। ये देखिए मैंने एक मैंगो लिए हैं, लगभग दो ग्लास के करीब मैं बना रही हूँ बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल में। इसे कुछ नहीं करना है, बस आपको गैस स्टोव में धीमे आंच में इसे रख देने हैं ताकि ये धीरे धीरे पकते रहे। ये देखिए। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आगे भी हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो ये देखिए एक साइड हमारे आम पक चुके हैं। इसी तरह आपको चारों तरफ सेक लेने हैं अच्छी तरह से। ये देखिए एक साइड पक चुके हैं। कभी गैस की फ्लेम आपको हाई रखनी है, कभी लो रखनी है। ये पकने से आपके ये जो आम है उसमें बहुत ही अच्छी सौंधी सी महक आती है। ये जलने के कारण इसके जो ऊपर के छिलके हैं अच्छी तरह से जल गए हैं और अच्छी तरह से ये आम हमारे पक चुके हैं। ये देखिए मैं इसे प्रेस करके दिखा रही हूँ एक कांटे वाले चम्मच से। ये देखिए ये आराम से मेरे चले गए हैं कांटे। ये देखिए मतलब ये परफेक्टली हमारे कुक हो चुके हैं। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। अगर आपको अभी तुरंत आम के पन्ने बनाने हैं तो इसे आप, आप ठंडे पानी में तुरंत डाल दें। ये देखिए जैसे मैं डाल रही हूँ, क्योंकि मैं अभी आपको बना के दिखाने वाली हूँ। ये देखिए ये छिलके जलने के कारण ये काफ़ी टेस्टी लगती है और बिल्कुल ही स्ट्रीट स्टाइल में लगती है। ये देखिए थोड़े से इसे ठंडे होने दे। और गर्मियों में ये best drink है, सबसे रामबाण उपाय है लू से बचने का, डिहाइड्रेशन से बचने का। ये देखिए अब मैं इसके मसाले तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए एक मैंने लिए हैं मिर्च और लिए हैं एक चम्मच मैंने लिए हैं जीरा। ये इसे आपको अच्छी तरह से इसे पकाना है। इसे लगभग सौंधी सी महक आ जाए तब तक ये जीरे को अच्छी तरह से आपको भूनने हैं। ये देखिए मैंने मोटे तवे का यूज किया है इसके लिए। जीरे अच्छे से गर्म हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब मैं इसे निकाल लूँगी। ये देखिए इसे थोड़े से प्रेस कर दे, चला दे ताकि ये मिर्ची की भी जो सौंधेपन है और जो जीरे में जो स्मेल होती है वो काफ़ी टेस्टी होती है और बहुत ही सी सौंधी सी महक आती है। ये देखिए आम भी हमारे ठंडे हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब ईजीली इसके छिलके ईजीली आपके निकल जाएंगे, बहुत ही ईजी तरह से। ये देखिए कोई भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और ये इजीली आपके छिलके निकल गए। और ये देखिए इधर मसाले भी हमारे अच्छी तरह से भून चुके हैं। इसे मैं निकाल लेती हूँ। ये देखिए अब इसे कुछ नहीं करना है, इसे अच्छी तरह से आपको प्रेस कर लेने हैं और इसे अच्छी तरह से आप चाहे तो सिलबट्टे में या फिर ओखली में आप किसी भी सहायता से आप अच्छी तरह से कूट सकते हैं। मैं इसे बेलन से कूट रही हूँ, ये बहुत ही जल्दी कूट जाएंगे क्योंकि ये गर्म है। अगर आपको भी इसी तरह जीरा को जल्दी से कूटना है तो आप इसी तरह गर्मा गर्म जीरे को रखें और इसे अच्छी तरह से कूट लें और इसे अच्छी तरह से प्रेस करके मिला लें। मसाले हमारे तैयार हो चुके हैं। अब ये देखिए आम के पल्प, ये देखिए आम के पल्प मैंने सारे इस बर्तन में निकाल लिए हैं और गुठली अच्छे से इजीली निकल चुकी है। और फिर मैंने ऐड किया इसमें काला नमक ताकि काफ़ी टे-, अच्छा टेस्ट आए। और फिर मैंने ऐड किया है सिंपल नमक और फिर मैंने ये जीरा जो कूट लिए थे अभी उसका पेस्ट ऐड किया है। ये देखिए पाउडर, और इसे आपको अच्छी तरह से मिक्स करने हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आपको खट्टी मीठी वाली amm panna की रेसिपी चाहिए तो आप इसमें से हल्के से चीनी भी ऐड कर सकते हैं। तो तैयार हो चुकी है हमारी टेस्टी और भुने वाली amm panna की ये रेसिपी। ये देख, तो आज की amm panna की ये रेसिपी आपको कैसी लगी ये हमें आप कमेंट सेक्शन में बताएँ। तो क्या आप भी इसी तरह भून के amm panna की रेसिपी बनाते हैं या आप इसे उबाल के बनाते हैं? अगर उबाल के बनाते हैं तो एक बार आप इसे भून के ज़रूर ट्राई करें। तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और हाँ दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है आज की ये, तो आप हमें एक लाइक तो ज़रूर करें। और इस गर्मियों में आप ज़रूर बनाएं amm panna की ये टेस्टी हेल्थी ड्रिंक जो काफ़ी पसंद आने वाली है। तो तब तक के लिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।